नमस्ते, Astha hi Gyan channel में आपका स्वागत है। पद चिन्ह और झूलता हुआ खंभा ये किस जगह है? आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले के लेपाक्षी मंदिर, आंध्र प्रदेश में स्थित लेपाक्षी मंदिर वास्तुशिल्प का एक चमत्कार है। यहाँ आपको देखने को मिलेंगे दो तरह के चमत्कार। इस मंदिर का रहस्य और क्या है जानिए। पहला, हवा में झूलता पिलर्स। इस मंदिर के 70 से ज़्यादा पिलर है जिनके बारे में कहा जाता है कि ये सभी हवा में झूलते हैं, परंतु एक ऐसा पिलर है जिसे स्पष्ट तौर पर हवा में झूलता हुआ देखा जा सकता है। ये खंभा हवा में है, यानी इमारत की छत से जुड़ा है, लेकिन जमीन के कुछ किलोमीटर सेंटीमीटर पहले ही खत्म हो गया, बिना किसी सहारे के खड़ा है। यह पिलर हर साल यहाँ आने वाले लाखों टूरिस्ट के लिए बड़ी मिस्ट्री है। अंग्रेजों ने इस रहस्य को जानने के लिए काफ़ी कोशिश की, लेकिन वे कामयाब नहीं हो सके। दूसरा, पिलर के नीचे से कपड़ा खिसकाने से आती है घर में सुख समृद्धि। आगंतुक इस खंभे के नीचे से बहुत सारी वस्तुओं को डालकर तय करते हैं कि इस खंभे को लेकर किए जा रहे दावे सच है या नहीं, जबकि स्थानीय नागरिकों का कहना है कि खंभे के नीचे से विभिन्न वस्तुओं को निकालने से लोगों के जीवन में संपन्नता आती है। मंदिर में आने वाले भक्तों का मानना है कि इन पिलर के नीचे से अपना कपड़ा निकालने से सुख समृद्धि मिलती है। ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई इंसान खंभे के इस पार से उस पार तक कोई कपड़ा ले जाए तो उसकी मुराद पूरी हो जाती है। तीसरा, चमत्कारिक पद चिन्ह। कहते हैं कि मंदिर में राम पदम अर्थात श्री राम के पांव के निशान स्थित है, जबकि कई लोगों का मानना है कि ये सीता माता के पैरों के निशान हैं। दूसरी ओर इन पैरों के निशान के बारे में कहा जाता है कि ये हनुमान जी के पैरों के निशान हैं। कोई कहता है कि ये देवी दुर्गा के पैरों के निशान हैं। आश्चर्य करने वाली बात यह है कि यह पद चिन्ह हमेशा गीला रहता है। इसे कितना भी सुखा दिया जाए लेकिन इसमें फिर अपने आप पानी भर जाता है। ये अब तक रहस्य ही बना हुआ है कि आखिर इसमें पानी आखिर आता कहाँ से है। चौथा, इतिहास। मंदिर का इतिहास। पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक इस मंदिर को ऋषि अगस्त्य ने बनाया था, लेकिन इतिहासकारों के अनुसार मंदिर को सन 1583 में विजयनगरम के राजा के लिए काम करने वाले दो भाइयों वीरपन्ना और वीरन्ना ने बनाया था। कहते हैं कि वनवास के दौरान भगवान श्री राम, लक्ष्मण और माता सीता यहाँ आए थे। सीता का अपहरण कर रावण उन्हें अपने साथ लंका लेकर जा रहा था। तभी पक्षीराज जटायु ने रावण से युद्ध किया और घायल होकर वे इसी स्थान पर गिरे थे। बाद में जब श्री राम सीता की तलाश में यहाँ पहुँचे तो उन्होंने लेपाक्षी कहते हुए जटायु को अपने गले लगा लिया। लेपाक्षी एक तेलुगु शब्द है जिसका मतलब है उठो पक्षी।